गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Yashu Saini BSc second year की फिजिक्स क्लास में आपका स्वागत करता हूं। आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं effect of negative feedback on output resistance, यानी कि निर्गम प्रतिरोध पर पुनर्निवेश का प्रभाव। ठीक है, तो इसको हम समझाने के लिए सबसे पहले हम दो तरीके के प्रभाव देखते हैं। ठीक है, सबसे पहला है हमारे पास यहाँ पर ऋणात्मक, ऋणात्मक वोल्टता। तो इसको हम अलग से मेंशन कर लेते हैं, नेगेटिव फीडबैक लगाएंगे और निर्गम प्रतिरोध देखेंगे। इसमें भी दो कंडीशन देखते हैं हम, है ना। पहली कंडीशन क्या है, ऋणात्मक वोल्टता, ऋणात्मक वोल्टता पुनर्निवेश का, पुनर्निवेश का निर्गम प्रतिरोध पर प्रभाव, प्रतिरोध पर प्रभाव। ठीक है, यानी कि effect of negative feedback, effect of negative feedback, effect of negative feedback on output resistance, on output resistance. ठीक है, तो ये फर्स्ट कंडीशन देख रहे हैं हम, वोल्टता पुनर्निवेश करके निर्गम प्रतिरोध पर इफेक्ट देख रहे हैं। तो सबसे पहले हम एक प्रवर्धक की बात करते हैं, एम्पलीफायर की बात करते हैं। एक प्रवर्धक है जिसका गेन जो है, जिसकी लब्धि जो है वो कितनी है हमारे पास, ए है। ठीक है, तो प्रवर्धक बना लेते हैं। देखो ये एक क्या है, एम्पलीफायर है, प्रवर्धक है, जिसकी लब्धि क्या है, ए है। इसकी जो निवेशी वोल्टता है, इनपुट वोल्टेज है, वो कितनी है, वी आई है। इनपुट सिग्नल बोल देते हैं, निवेशी संकेत बोलते हैं, इनपुट वोल्टेज भी बोलते हैं ना। और यहाँ पर जो हमें मिलता है वो है आउटपुट वोल्टेज, यानी निर्गत वोल्टता, यानी निर्गत संकेत बोलते हैं। क्लियर है। ये जो हमारे पास एम्पलीफायर होता है, प्रवर्धक होता है, इसकी लब्धि जो होती है वो कितनी होती है, ए, जिसकी वैल्यू क्या होती है, V naught upon V I, निर्गत की वोल्टता बटे निवेशी की वोल्टता, output voltage upon input voltage. तो वी नॉट की जो वैल्यू आती है ना, वो ए इंटू क्या होती है, वी आई होती है। ठीक है, V naught is equal to क्या होता है, ए इंटू वी आई होती है।
क्लियर है? अब देखो इस एम्पलीफायर को, इस प्रवर्धक को मैं इस तरीके से इंटरनली व्यक्त करता हूँ। कैसे व्यक्त करता हूँ, ध्यान से सुनना। ये जो हमारे पास प्रवर्धक है इसको हम कैसे व्यक्त करते हैं वो देखना है। निवेशी तो है इसमें, इनपुट तो है हमारे पास क्या, वी आई है या नहीं है, ठीक है। और यहाँ हमें क्या मिलता है, आउटपुट मिलता है, ठीक है। अब क्योंकि ये प्रवर्धक है, ये इसकी निर्गम साइड होगी। हम जानते हैं कि R is equal to क्या होता है, V upon आई। अगर हम निर्गम साइड में, आउटपुट साइड में प्रतिरोध निकाल रहे हैं तो निर्गम की वोल्टता अपॉन निर्गम की धारा होगी। तो यहाँ निर्गम साइड में एक प्रतिरोध होता है, ठीक है। हम इसे इंटरनली व्यक्त करते हैं कि इस साइड में एक रेजिस्टेंस होता है, प्रतिरोध होता है, क्या are not होता है। क्लियर है ये वाली बात? कितना होता है, are not होता है। साथ में आप देखो यहाँ जो निर्गत वोल्टता मिलती है, आउटपुट वोल्टता मिलती है, वो ए इंटू we आई होती है या नहीं होती? होती है। तो मैं यहाँ पर इन टर्मिनलों के बीच में एक क्या लगा देता हूँ, स्रोत लगा देता हूँ, जिसकी वैल्यू क्या है, ए इंटू we आई, यानी we note जो है वो ए इंटू we आई स्रोत से मिल रहा है। और यहाँ पर जो प्रतिरोध होगा ना इसका परिपथ का, वो कितना है, आर जीरो है। तो इस प्रवर्धक को हम इंटरनली, आंतरिक रूप से ऐसे व्यक्त कर सकते हैं, ठीक है। अब अभी हमने कोई फीडबैक नहीं लगाया है, कोई पुनर्निवेश नहीं लगाया है। निर्गम प्रतिबाधा यानी कि आउटपुट इम्पीडेंस, निर्गम प्रतिबाधा यानी कि आउटपुट इम्पीडेंस ज्ञात करने का क्या तरीका होता है ये भी सुन लेना। निर्गम प्रतिबाधा जो होती है का मान ज्ञात करने के लिए हमेशा कंडीशन थी, हमने डेरिवेशन भी किए हैं, जो निवेशी संकेत वोल्टता होती है उसको क्या मान लो, ज़ीरो मान लो। जब भी, भी आप निर्गम प्रतिरोध are note की वैल्यू ज्ञात करोगे, आउटपुट रेजिस्टेंस की वैल्यू ज्ञात करोगे, आउटपुट इम्पीडेंस की वैल्यू ज्ञात करोगे, तो निवेशी वोल्टता को ज़ीरो मान लोगे, मान लिया। और जो यहाँ पर आप प्रतिरोध देखोगे ना, वी और आई का मान, वी और आई का रेशियो जो आता है ना, वो होता है हमारे पास are note. ठीक है, तो हम are note का मान ज्ञात करने के लिए किसको ज़ीरो मान लेंगे, वी आई को ज़ीरो मान लेंगे। अब देखो जैसे ही हम इसमें वी आई को ज़ीरो मान लेते हैं तो ये जो सर्किट होता है, ये जो परिपथ होता है, ये जो प्रवर्धक होता है, वो कैसे चेंज हो जाएगा। क्या इनपुट है? नहीं है। वी आई क्या हो गया, ज़ीरो हो गया। क्लियर है ये वाली बात। फिर यहाँ पर निर्गम टर्मिनल है या नहीं है? है। यहाँ पर जो वोल्टता है, कोई ना कोई वोल्टता होगी, A into V I, V I zero यानी कोई स्रोत नहीं है, यहाँ पर केवल एक क्या मिलेगा हमें, फिर प्रतिरोध मिलेगा are not. ठीक है, ए इंटू वी आई है ही नहीं, ये इस तरीके से मिल जाएगा हमारे पास। ठीक है, वही प्रवर्धक है। यहाँ पर मान लो जो वोल्टता है वो we note dash है और जो करंट है ना यहाँ पर टर्मिनल पर वो क्या है, आई नॉट डैश है। ठीक है, करंट तो कितनी मान ली हमने, आई नॉट डैश मान ली। ठीक है, ये कब कंडीशन है हमारे पास, जब हम किसका मान ज्ञात करना चाह रहे हैं, are not का। तो बताओ क्या आएगा are not का मान, Are not यानी कि निर्गम वोल्टता, निर्गम प्रतिरोध जो होगा, आउटपुट रेजिस्टेंस जो होगा वो निर्गत की वोल्टता यानी कि we not dash upon निर्गत की धारा यानी आउटपुट की करंट यानी आई नॉट डैश का मान होगा क्या, are not. ये तो कब है, जब कोई पुनर्निवेश नहीं है, कोई फीडबैक नहीं है। तो जब कोई भी फीडबैक नहीं होता है, कोई भी पुनर्निवेश नहीं होता है, तो ये प्रतिरोध मिलता है हमें क्या, are not मिलता है। अब कंडीशन ये है कि अगर हम ऋणात्मक वोल्टता पुनर्निवेश लगा दें तो फिर ये निर्गम प्रतिरोध कितना होगा। ठीक है, तो इसको ही तो समझाना है। तो देखो जब भी हम फीडबैक लगाते हैं तो उसकी कंडीशन में हमारे पास दो तरीके के सर्किट होते हैं, एक तो होता है ए वाला और दूसरा होता है, याद करो क्या, बीटा वाला। ये तो कौन सा होता है, ए वाला, और ये कौन सा होता है, बीटा वाला जाल होता है। ठीक है, अब देखो यहाँ इस कंडीशन पर आ गए हम बिना पुनर्निवेश के, और हम are not का मान ज्ञात कर लिया हमने जब पुनर्निवेश नहीं है। अब इसी में ही पुनर्निवेश लगाएंगे तो देखो पुनर्निवेश लगाओगे तो क्या होगा, यहाँ पर तो क्या है अभी are not है, समझना ध्यान से। यहाँ पर करंट कितनी है हमारे पास, आई नॉट डैश है। ठीक है, यहाँ पर हमारे पास जो वोल्टता है, वोल्टेज है, वो कितनी है, we not dash है। ठीक है, ये तो बिल्कुल वही है। अब इसमें से हम फीडबैक दे देते हैं, पुनर्निवेश दे देते हैं। तो देखो ये इसका फर्स्ट है, तो फर्स्ट को इसके फर्स्ट से दो टर्मिनल होंगे और ये सेकंड है, सेकंड को इसके सेकंड से जोड़ दो। कल मैंने टेक्निक बताई थी इसमें, ये इसका फर्स्ट टर्मिनल होता है, ये इसका सेकंड, ये इसका फर्स्ट, ये इसका सेकंड। तो फर्स्ट वाले को फर्स्ट से, सेकंड वाले को सेकंड से क्या कर दिया हमने, कनेक्ट कर दिया। अब यहाँ से हमारे पास जो वोल्टता आ रही है फीडबैक होके, वो कितनी आ रही है, we not dash आ रही है। और यहाँ बीटा, अब देखो ये टेक्निक कैसे होती थी, ये इसका फर्स्ट, ये इसका सेकंड, ये इसका फर्स्ट और ये इसका सेकंड, ठीक है। अगर मैं पार्श्व पथ की बात करता हूँ, पैरेलल की बात करता हूँ, तो इसका फर्स्ट इसके सेकंड से कनेक्ट कर दो, कर दिया, और इसका सेकंड इसके फर्स्ट से, तो ये फीडबैक ही दे दिया हमने यहाँ पर। वी आई ज़ीरो है, लेकिन ध्यान रखना वी आई क्या है, ज़ीरो है। तो यहाँ से फीडबैक दिया है हमने, पुनर्निवेश दे दिया वापस से कहाँ, निवेशी में दे दिया, ठीक है। तो ये जो वोल्टता होगी, हम देखते हैं यहाँ जो वोल्टता मिलेगी वो कितनी मिलेगी, वी एफ मिलेगी, ठीक है। इस यही तो जा रही है। अब देखो बीटा क्या होता है, ये वाला जो जाल होता है ना, इसमें ये तो क्या हो रहा है, इनपुट हो रहा है, निवेश हो रहा है ये, और इसमें से निकल के इसमें जा, यहाँ से निकल रहा है, ये हो गया इसकी निर्गत साइड, यानी कि आउटपुट साइड, ये इसकी इनपुट बीटा की। तो बीटा बराबर क्या होता है हमारे पास, यहाँ से we not volt आई और इसमें से निकल के वी एफ गई, तो निर्गत कितनी हो गई वी एफ, निवेशी कितनी हो गई we not dash, ऋणात्मक पुनर्निवेश है इसलिए नेगेटिव साइन ले लेंगे, ऋणात्मक वोल्ट आएगी। तो वी एफ की वैल्यू जो आएगी वो कितनी आएगी, minus beta into V naught dash आएगी, ठीक है। तो अब यहाँ पर वी आई वोल्टता नहीं है, देखो वी आई वोल्टता नहीं है, अब कितनी है, यहाँ कितनी पहुँच रही है, यहाँ पर, यहाँ पहुँच रही है हमारे पास कितनी, वी एफ पहुँच रही है, और वी एफ की वैल्यू कितनी है, minus beta into V naught dash. Clear है, ठीक है। अब यहाँ वी आई की जगह कितनी है, minus beta into V naught dash. अब ये जो है हमारे पास, इसकी लब्धि कितनी होती है, ए होती है, यहाँ लिख देता हूँ अलग से कंफ्यूज ना हो, कितनी होती है, ए लब्धि होती है। अब देखो यहाँ लिखा था ए इंटू वी आई, यही तो बताया था मैंने इसमें ए इंटू वी आई। तो अब वी आई की जगह यहाँ पर क्या है, minus beta into V naught dash, V I की जगह, और ये ए से मल्टीप्लाई होगा जब, तो यहाँ पर हम क्या लगाते हैं, एक स्रोत लगा देते हैं जिसकी वैल्यू कितनी होगी, माइनस ए, और वी आई की जगह यहाँ क्या है, वी एफ ही है, वी आई तो है नहीं, वी एफ ही है, और वी एफ की value minus beta into V नॉट डैश का क्या लगा दिया, स्रोत लगा दिया। यहाँ किसका लगाया था, ए इंटू वी आई का, जब वी आई था। यहाँ पर कितना है, वी एफ है, ठीक है। तो वी एफ को किससे मल्टीप्लाई करोगे, ए से। जैसे वी आई को किससे किया था, ए से, अब वी एफ को किससे करोगे, ए से, और वी एफ की value beta into V naught dash, ठीक है। तो इस तरीके से ये पुनर्निवेश होकर यहाँ निर्गम पर मिलेगा, यानी कि निर्गम पर जो मिलेगा बीटा नॉट डैश वो minus A beta V naught dash हो गया हमारे पास, है ना, थोड़ा सा चेंजेस। अब देखो हम, हमें तो क्या ज्ञात करना है, are not ज्ञात करना था, निर्गम प्रतिरोध बिना पुनर्निवेश के, तो ये अब पुनर्निवेश हो गया ये, तब क्या होगा, तो उसको निकालने के लिए हम क्या लगाते हैं, देखो के वी एल लगाते हैं। क्या लगाते हैं, के वी एल। यहाँ से चलो और यूं घूम के यहाँ आ जाओ, यहाँ से चलो, देखो यहाँ से चलोगे नेगेटिव साइन है तो क्या लिखोगे, माइनस we not dash लिखोगे, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ आओ, करंट की डायरेक्शन में चल रहे हो तो क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। इसमें V is equal to I R, I area और आर एरिया, तो आई नॉट डैश इंटू क्या, are not आ जाएगा, I naught dash into R naught आ जाएगा। और फिर आप इसी डायरेक्शन में आ रहे हो, नेगेटिव है तो minus A beta into V naught dash, और फिर यहाँ घूम कर आ गए वापस ज़ीरो, तो ये कितना हो गया हमारे पास, ज़ीरो हो गया। इसको हम सोल्व करते हैं, देखो ये we not dash है, ये we not dash है, इक्वल से पहले लेके आए V naught dash plus A beta V naught dash is equal to I naught dash into R naught. यहाँ से क्या कॉमन आ रहा है, वी नॉट डैश कॉमन आ रहा है, निर्गत वोल्टता one plus A beta is equal to, और ये बन रहा है I naught dash into R naught. ये तब की कंडीशन है जब फीडबैक लगा दिया है, पुनर्निवेश लगा दिया है। तो V naught dash upon I naught dash is equal to ये हो गया are not, और ये इसका डिवाइड हो गया वन प्लस ए बीटा, और we not dash में आई नॉट डैश का भाग देंगे तो इसे लिख सकते हैं R naught dash R naught upon one plus A beta. तो ये जो are not dash अब निकल के आया है ना, ये हमारे पास निर्गम प्रतिरोध है, आउटपुट रेजिस्टेंस है हमारे पास। कब, जब हमारे पास क्या हो गया, पुनर्निवेश हो गया, क्या हो गया, फीडबैक हो गया, उस स्थिति में निर्गम प्रतिरोध है। जब पुनर्निवेश नहीं हुआ, जब आर जीरो है, पुनर्निवेश हो गया तो are not dash है। तो देखो आर जीरो कब है, जब पुनर्निवेश नहीं हुआ, फीडबैक नहीं हुआ। आर जीरो में जब वन प्लस ए बीटा का डिवाइड करते हैं ना, तो वो are not dash आता है। जैसे are not की वैल्यू पाँच है, पाँच में कुछ का भाग दोगे तो कम हो जाता है ना, तब are not dash मिलता है। तो हम कह सकते हैं कि R naught is greater than होता है are not dash के, ठीक है। जब हम वोल्टा पुनर्निवेश कराते हैं तो निर्गम प्रतिरोध कैसा होता है, यहाँ देखना कि बिना पुनर्निवेश के जो निर्गम प्रतिरोध होता है, बिना पुनर्निवेश के, बिना फीडबैक के जो निर्गम प्रतिरोध होता है वो ज़्यादा होता है। जब फीडबैक लगा देते हैं, पुनर्निवेश लगाते हैं, उस स्थिति में जो निर्गम प्रतिरोध प्राप्त होता है उससे ज़्यादा, ठीक है। तो फीडबैक क्या हो गया, सॉरी निर्गम प्रतिरोध क्या हो गया, जब फीडबैक लगा दिया, पुनर्निवेश लगा दिया तो are not dash बढ़ गया या घट गया, घट गया, क्योंकि आर जीरो ज़्यादा है किससे, are not dash से, तो वो निर्गम प्रतिरोध का मान क्या हो जाता है, घट जाता है। ये तो कौन सी कंडीशन थी हमारे पास, पहली कंडीशन थी। अब देखो इसमें हम सेकंड देखते हैं, सेकंड क्या कंडीशन है समझना। देखो बिल्कुल सेम ऐसा ही है। अभी तो हमने वोल्टा पुनर्निवेश कराकर निर्गम प्रतिरोध देखा था, अब धारा पुनर्निवेश कराते हैं, current feedback कराते हैं ना। देखो ऋणात्मक थोड़े टफ पड़ते हैं, लेकिन ये एग्जाम में आए हुए हैं, आते हैं इनमें से भी एग्जाम में, ध्यान रखना, छोड़ना नहीं है। ऋणात्मक धारा पुनर्निवेश का निर्गम प्रतिरोध पर प्रभाव, पर प्रभाव, ठीक है, यानी कि इफेक्ट, पहले तो वोल्टता था, है ना, वोल्टेज थी, अब धारा है। Effect of negative, negative current feedback, effect of negative current feedback. Unit बहुत बड़ी है, टॉपिक बहुत ज़्यादा है, लेकिन आते हैं ऑन आउटपुट रेजिस्टेंस, और हमें पढ़ना भी सभी है ताकि बाद में एमएससी करें या कुछ भी करें तो ये काम में आएंगी और एग्ज़ाम में भी स्कोर अच्छा कर सकते हैं ना। तो देखो इस कंडीशन में क्या होता है कि जब हम धारा पुनर्निवेश करके, सेकंड है ये, क्या देख रहे हैं, निर्गम प्रतिरोध पर प्रभाव देख रहे हैं, ठीक है। तो देखो इसको हम कैसे कर सकते हैं, इसके लिए हम क्या करते हैं, निर्गम में, निर्गम में यानी कि आउटपुट में एक प्रतिरोध यानी कि क्या, रेजिस्टेंस, जो कि क्या है, आर एफ है, क्या है, आर एफ है, लोड के, लोड के श्रेणी क्रम यानी सीरीज में, श्रेणी क्रम में लगाते हैं, यूज में लेते हैं, ठीक है। सीरीज कॉम्बिनेशन में एक प्रतिरोध आर एफ लगाते हैं। इस प्रतिरोध पर जो, इस प्रतिरोध यानी कि इस रेजिस्टेंस पर, किस पर, आर एफ पर प्राप्त वोल्टता, जो वोल्टता प्राप्त होती है, प्राप्त वोल्टता या जो धारा होती है इससे मिलती है, प्राप्त वोल्टता पुनर्निवेशी परिपथ के लिए, पुनर्निवेशी परिपथ यानी फीडबैक सर्किट के लिए, परिपथ के लिए, ठीक है, किसका काम करता है, निवेशी संकेत का कार्य करती है, इनपुट सिग्नल का। इनपुट तो होता ही नहीं है ना, वी आई जीरो कर देते हैं, का कार्य करती है। आए हुए हैं ये दोनों टॉपिक जो आज कर रहे हैं हम, है ना, डिस्कस। तो देखो इसका सर्किट आप कैसे बनाओगे, ध्यान रखना है। मैंने ये नहीं मिटाया है क्योंकि इसका जैसा ही मैं बनाने वाला हूँ, ये फीडबैक वाली थी कंडीशन है ना। तो देखो सर्किट ध्यान रखना, बस धारा का खेल है इसमें और कुछ भी नहीं है। ये हो गया ए वाला सर्किट, प्रवर्धक होता है, और यहाँ होता है हमारे पास क्या, बी वाला। क्लियर है यहाँ तक? बिल्कुल क्लियर है। इसके कितने टर्मिनल होते हैं, दो होते हैं, ये दो हो गए। इसके भी कितने होते हैं निर्गम साइड में, दो होते हैं, तो ये भी कितने हो गए, दो हो गए। अब यहाँ पर क्या होता है, एक रेजिस्टेंस लगाते हैं हम, क्या, आर एफ, ठीक है, क्या लगाते हैं, आर एफ। निर्गत वोल्टता वही वी नॉट डैश और करंट वही आई नॉट डैश, ठीक है। अब देखो जब हम धारा पुनर्निवेश की बात करते हैं ना, तो जो निवेश में हमारे पास होता है ना, वो धारा स्रोत लगाते हैं। अब देखो यहाँ पर तो क्या था, minus A beta V naught dash था। यहाँ पुनर्निवेश जो करा रहे हैं ना, वो किससे कराते हैं, देखो इस आर एफ से कराते हैं। आर एफ से एक तार लिया, यहाँ जोड़ दिया, और आर एफ से दूसरा तार लिया, इस नीचे वाले से जोड़ दिया।
यहाँ से हम धारा पुनर्निवेश कराते हैं और यहाँ जो धारा आ रही थी, देखो वोल्टता कितनी आ रही थी, V F is equal to minus beta into V naught dash. यहाँ किसका पुनर्निवेश कराते हैं हम, करंट का, धारा का। और यहाँ जो पुनर्निवेश धारा होगी, पुनर्निवेश धारा <coughs> यानी कि फीडबैक करंट, देखो यहाँ तो वोल्टता थी, यहाँ धारा होगी बीटा, अब किससे मल्टीप्लाई करा दो, आई नॉट डैश. वोल्टता की जगह क्या होगी, वोल्टेज की जगह क्या होगी, करंट होगी। ठीक है, इसको किसमें दे देना है हमें, निवेश में दे देना है, वही पहले की तरह इनपुट में दे देना है, दे दिया। अब देखो यहाँ पर एक क्या लग रहा है, स्रोत लग रहा है। यहाँ पर वोल्टता कितनी थी देखो, beta into V naught dash, और are not किसमें था, सीरीज में था, दोनों सीरीज में थे। ध्यान रखना जब आप धारा स्रोत की बात करते हो तो उन्हें पैरेलल में कनेक्ट करते हो, प्रतिरोध के किसमें, पैरेलल में। और जब हम वोल्टा स्रोत की बात करते हैं तो प्रतिरोध को समांतर क्रम में कनेक्ट करते हैं, सीरीज कॉम्बिनेशन में कनेक्ट करते हैं। क्लियर है, ताकि हमारे पास वोल्टा और करंट मिल सके। तो यहाँ से फीडबैक कितना हो रहा है, पुनर्निवेश कितना हो रहा है, minus beta into I naught dash हो रहा है। तो यहाँ पर अब देखो, यहाँ पर, यहाँ पर पहले तो सीरीज में जोड़ा था, यहाँ अब कैसे जोड़ते हैं जब धारा की बात कर रहे हैं करंट की, are note तो यहाँ हो गया और यहाँ हमारे पास क्या होगा, एक स्रोत होगा और उस स्रोत की जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी बताओ, स्रोत की वैल्यू कितनी होगी, देखो minus beta into I naught तो फीडबैक हो रहा है और इसकी लब्धि ए है, तो यहाँ ए से गुना होता था ना माइनस ए, और पुनर्निवेश से क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है। तो किससे, यहाँ तो होता था beta into V naught dash से, यहाँ किससे होगा, beta into I naught dash से। इतना सा सेम है, बस इसे समांतर क्रम में कर दिया जो सीरीज में था। We not dash की जगह क्या होगा, आई नॉट डैश होगा। ये हो गया हमारे पास क्या, धारा पुनर्निवेश। अब देखो बिना पुनर्निवेश के तो प्रतिरोध कितना था ये तो हम डिस्कस कर चुके हैं, R naught is equal to V naught dash upon I naught dash, ये तो कर ही लिया। कब, जब कोई फीडबैक नहीं था, जब कोई पुनर्निवेश नहीं था। ठीक है, अब देखो ये हमने पुनर्निवेश लगा दिया, इसी सर्किट को देख के हम इजी बना लेते थे तो हमने इसको इजी बना लिया, है ना। अब अब इस कंडीशन में देखना, यहाँ जो वोल्टता है ना वो कितनी है, वी नॉट डैश है, ठीक है, कितनी है हमारे पास, वी नॉट डैश है। तो देखो निर्गम में यानी कि आउटपुट में हम वी नॉट डैश की वैल्यू निकालते हैं। किसकी वैल्यू निकालते हैं, वी नॉट डैश की निर्गत वोल्टता की। इस आर एफ को भूल जाओ, ये वी नॉट डैश यहाँ, यहाँ और यहाँ, बाद में फीडबैक किए ये तो हमने ना, यहाँ है, या फिर आप ऐसे करो, यहाँ से जो आई नोट डैश करंट आ रही है ना, वो देखो कितने भागों में डिवाइड हो रही है। एक तो जा रही है यहाँ और एक जा रही है यहाँ, क्लियर है। एक तो कहाँ जा रही है, यहाँ जा रही है, आई नोट डैश करंट आ रही है, एक तो यहाँ जा रही है और एक यहाँ समांतर क्रम में। अब ये देखो, ये minus A beta into I naught dash है, minus A beta into I naught dash कहाँ जा रही है, नीचे की ओर जा रही है, है ना। अगर मैं माइनस चिन्ह हटा दूं और केवल लिखूं A beta into I naught dash, तो ये कौन सी डायरेक्शन दिखा सकता हूं मैं, अपोजिट डायरेक्शन दिखा सकता हूं, ठीक है, क्योंकि ये एक स्रोत है जिसकी वैल्यू है, ऐसे समझ सकते हैं आई नोट डैश आ रही थी, एक इधर गई और कुछ इधर गई, जा रही है या नहीं जा रही, बिल्कुल जा रही है, ठीक है। अब देखो ये तो खुद एक स्रोत है, ये तो ये क्या है, एक खुद एक स्रोत है, ये तो है या नहीं है, बिल्कुल है। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं। तो अब आर जीरो के लिए हमारे पास वोल्टता निकालनी है, इसके लिए वोल्टता निकालनी है, तो ये तो स्रोत है ही, ये करंट कौन सी है हमारे पास, आई नॉट डैश। तो आई नॉट डैश जो करंट आ रही है ना, वो इसमें ऐसे जा रही है, और यहाँ से ये जो स्रोत है वो ए बीटा डैश, वो भी इसमें ऐसे जा रही है। V is equal to क्या होता है, I R, तो आर तो कितना होता है, are not. अब देखो इस वैसे तो नीचे जा रही थी, नेगेटिव की जगह क्या ले लिया हमने, पॉजिटिव, तो ये करंट आ रही है इधर और आई नॉट भी आ रही है इधर, तो V बराबर I R, R तो लिख दिया, और I कितनी होगी, आई नॉट डैश प्लस क्या, A beta I naught dash. ये थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा तभी डेरिवेशन बनेगा, ठीक है। और यहाँ से हम किसकी वैल्यू ले सकते हैं, कॉमन आई नॉट डैश की, तो क्या बनेगा, वन प्लस ए बीटा, और V naught dash upon I naught dash की जो वैल्यू निकालेंगे हम वो क्या आएगी, R naught into one plus A beta, और V naught dash upon R naught dash किसके बराबर होगा, R naught dash into R naught one plus A beta के क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा।
ठीक है। तो आर जीरो जब वन प्लस ए बीटा से मल्टीप्लाई होता है ना, आर जीरो जैसे फाइव है, फाइव जब इस पद से मल्टीप्लाई होगा तो और ज़्यादा हो जाएगा, तब मिलेगा are not dash, यानी R naught dash is greater than कितना, आर जीरो होता है। यानी कि जब हम ऋणात्मक धारा पुनर्निवेश लगाते हैं तो निर्गम प्रतिरोध क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। ऋणात्मक पुनर्निवेश यानी negative feedback लगाने पर जो निर्गम प्रतिरोध होता है ना, आउटपुट रेजिस्टेंस जो होता है वो क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। तो आपको इस तरीके से फाइंड आउट करना आना चाहिए, इसका और कोई तरीका नहीं है, ठीक है। तो ये बात और सुन लेना, ये वाली फिर कह रहा हूँ मैं, ये कैसे निकाला हमारे पास, ये ऐसे आर जीरो निर्गत वोल्टता निकालनी है हमें, है ना। तो निर्गत वोल्टता जब आप मेज़र करोगे ना तो कैसे करोगे, देखो यहाँ से ये स्रोत जो है, ये स्रोत, स्रोत वो होता है जो खुद धारा देता है, और ये कितनी दे रहा है, minus A beta I naught dash. I zero यहाँ से आ रही है, आई जीरो कहाँ से आ रही है, यहाँ से आ रही है। अब ये minus A beta I naught dash स्रोत की वैल्यू यानी नीचे की तरफ जा रहा है, मैं इसको प्लस लिख दूँ तो इसकी डायरेक्शन कहाँ लिख सकता हूँ, ऊपर की ओर। अब ये यहाँ से धारा आएगी, ये यहाँ से धारा आएगी, दोनों यहाँ से मिल रही है, तो हम लिख सकते हैं v is equal to क्या, I R. तो आर आर और आई की वैल्यू आई नॉट डैश और ये A beta I naught dash. इस तरीके से हम डेरिवेशन बना लेते हैं। आज की क्लास के लिए इतना ही, thank you.